लोकडाउन के दोरान बेखौब अपराधियों ने एक यूवक को गोली मान कर हत्या कर दी। इस हत्या के बाद परीजनों में कोहराम मचा हुआ है। गतना मट्यानि थानर शेत्र के सैधपुर गाउं की है। मिरतक यूवक की पहचान सैधपुर निवासी मुहमद श्वमी आ जिससे दो गोली परवेज को लग गई और वही पे वो बिहोस होकर गिर गया। गोली की आवास सुनकर अस्थाने लोगों दोड़े तो अपराधी मौके से हत्यार लहराते हुए फरार हो गया। वहीं अस्थाने लोगों ने इसकी सूचना उसके परीजन को दिया। मौके परीजन पहुशकर आननमफानम में इलाज के लिए एक नीरी नर्सिंग होम में भरतिक रहा गया। जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। परीजनों ने बताया कि गाउं कही दोस्त को बुला कर घर से ले गया और इस घटना को अन्जाम दिया गया। जहां दो दिन पहले भी किसी बात को लेकर विवाद हुआ था। इस कुलेंगर गाउं में पंचायद भी हुआ था। इसी बात को लेकर आज घर से बुला कर ले गया और गोली मार दी। फिलाल मतियानी थानी के पुलिस मौके पर पहुँचकर चानबीन में जोच चुकी है। बेगु सरा है वो लोग कंपरमाज करा के एक ही मोड़ सेखिल से लाके दोनों को छोड़ा एक ही साथ। उसका बाद इस साम में उधर गया गाशी के तरफ जहां घटना हुआ वहां गया आधा गंटा पहले साथ बजे। गया तो दोनों में क्या हुआ नहीं हुआ उसका बाद दोनों पहुआ है किस बात के लिए कर पाई हुआ था इसे हुआ था को लोग सब बुला हो गया बात में खत्म हो गया आप हम दोनों जैसे थे वैसे रहेंगे उसका बाद लोग साधीस करके इसको कल मार दिया तुसा आज मार दिया समझाता में जो है कौन आदमी सम्झाता में था कादिर था तंबीर था दानिस था यह सब मिलके सम्झाता किया और और अदमी था उसका नाम नहीं जानते हैं उसका बाद यह मारा है साविर्क मारा गोली और साविर्क बेटा राजा गोली मारा है उसका बाद एक रज्जाक यह सब को नहीं के निके है, कोई दूसमान उनस मुष्पन कुछ नहीं था सब दोस्त है, क्या नम है इतका, नम मोहमद परवेज होगा, पिता जीक नम मोहमद समिय अलम, घर सहितपूर, बात है, 15 नमर बार आपके कौन है मेरे भायवी अक्क क्या नाब मेरा नाम मुहम्मद फैसल है